नमस्कार, NewsYug में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा प्रथम। शहरी क्षेत्र में युवाओं और महिलाओं को विभिन्न क्षेत्रों में रोजगार के लिए जागरूक करने और वित्तीय सहायता के लिए जूझने वाले हाथ आज खुद बेरोजगार बैठे हैं। जिस फ़्लैग्शिप योजना में राजस्थान लगातार दो साल से देश में तीसरे स्थान पर अपना परचम फहरा रहा था, उसी राष्ट्रीय शहरी आजीविका योजना के संविदा कर्मी पिछले तीन महीने से बेकार बैठे हैं। दरअसल मामला यह है कि राष्ट्रीय शहरी आजीविका योजना के संविदा कर्मी पिछले तीन साल से T&M company के मैन पावर सप्लाई पर कार्य कर रहे थे। अब हुआ यूँ कि इस कंपनी का टेंडर दिसंबर 2018 में समाप्त हो गया। उसके बाद दो बार तीन तीन महीने का विस्तार कंपनी को दिया गया, लेकिन इस दौरान स्वायत्त शासन विभाग अपनी तैयारियां करने में नाकाम रहा। इसके चलते दूसरी कंपनी BSA का मैन पावर सप्लाई का टेंडर हुआ तो सही, लेकिन उसकी फाइल अभी तक विभाग और मंत्रालय के बीच चक्कर घिन्नी हुई घूम रही है। अब इस अनदेखी के चलते जिस फ़्लैग्शिप योजना में राजस्थान लगातार दो साल से देश में तीसरे स्थान पर अपना परचम फहरा रहा है, उसी राष्ट्रीय शहरी आजीविका योजना के संविदा कर्मी पिछले तीन महीने से बेकार बैठे हैं। ऐसे में अगर योजनाओं का क्रियान्वयन सही ढंग से नहीं होगा तो योजना के पुराने किए हुए काम भी जंग खा सकते हैं। बहरहाल अब विभाग और मंत्रालय के बीच चक्कर काटती फाइल पर फैसला अभी अधर झूल में है। वहीं राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के संविदा कर्मी बेकार बैठे हैं, जिससे आने वाले समय में योजना के पुराने कीर्तिमान भी धूल खा सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए खबरों का युग NewsYug.